Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हम सब लोग ONPASSIVE के आने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और सबसे बढ़िया और सबसे मजेदार बात यह है कि जितना समय अभी हम लोगों को लगा है और जितनी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, अब हमें उतना इंतजार शायद नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें बनकर रेडी भी हो चुकी हैं और बहुत सारी चीजें हमारे सामने भी आ चुकी हैं और बहुत सारी चीजें हम ऑलरेडी इस्तेमाल भी कर चुके हैं। अभी जो एक माइग्रेशन का काम चला था, आपको पता है कि ये जरूरी था, लेकिन अब ये भी समय गुजर चुका है। ये किसी ने बहुत ही कमाल की बात कही है कि ये वक्त भी गुजर जाएगा, क्योंकि चाहे वो अच्छा अच्छा समय हो, चाहे वो बुरा समय हो, आपकी जिंदगी में चाहे कैसा भी समय हो, एक दिन ऐसा आता ही है कि धीरे धीरे करके वो वक्त जो है गुजर जाता है। इसलिए हमेशा हमें नॉर्मल रहना चाहिए। अभी हम सब लोग इंतजार कर रहे हैं कि हमारे जो सपने हैं, ड्रीम्स हैं, वो ONPASSIVE से जो है कब पूरे होंगे। यहाँ पे एक दूसरे लोग जितने भी हैं हमारे फाउंडिंग मेंबर, सभी एक दूसरे लोग हमारे सपने पूरे होने का इंतजार कर रहे हैं और हम सब लोग यही चाहते हैं कि हमारे सपने जल्दी से जल्दी पूरे हों। इसके लिए ऐसा नहीं है कि ash मुफारेह सर बैठे हैं और वो काम नहीं कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो लगातार काम भी कर रहे हैं और लगातार हम उनकी अपडेट भी सुन रहे हैं। और ये समय आ चुका है कि अब हम लोगों को बिल्कुल भी एक परसेंट भी ash मुफारेह सर की जो भी अपडेट होगी उसको मिस नहीं करना है। चाहे वो बुधवार को भी आ सकते हैं, बुधवार के अलावा वो किसी दूसरे वेबिनार में भी आ सकते हैं। कहीं से भी अगर ash सर की कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो सबसे ज्यादा कोशिश हमें यह करनी है कि आप उनके डायरेक्टली वेबिनार के अंदर ही एंटर होकर के उनकी सारी की सारी बातों को सुने। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली जब आप सुनेंगे तो उसका इंप्रेशन कुछ अलग ही पड़ता है। हमें एहसास है कि ओईएस के ओईएस के अंदर बहुत कुछ यहाँ पे हो रहा है, बैकएंड के पीछे काम चल रहा है एंड कई सारी चीजों पर वहां पे काम चल रहा है। ओईएस अभी नहीं आया है, लेकिन हमें बहुत ही जल्दी ये दिखने वाला है। सितंबर का महीना आज खत्म हो रहा है और सितंबर का महीना के बाद आपको पता है कि अक्टूबर के महीने के बारे में भी ash मुफारेह सर ने कुछ कहा था। कहा था कि अगले कुछ आठ से दस दिन के अंदर, यानी कि फर्स्ट वीक में या पंद्रह दिन के अंदर, दो वीक में हमें बहुत कुछ वहां पे देखने को मिल सकता है। और सब कुछ यहाँ पे अब ash सर ने अपने हाथ में ले लिया है, तो सब कुछ उनकी निगरानी में है, सब कुछ वो अपने हाथ में लेकर के सारा का सारा काम खुद संभाल रहे हैं। तो हमें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब काम दूसरे के हाथ में होता है, इवन अगर मैं अपनी भी बात करूं, अगर मैं कोई भी काम दूसरे के माध्यम से अगर मैं करा रहा हूं तो वहां पे बहुत सारी परेशानियां हमें फील हो सकती हैं, परेशानियां सहन करनी पड़ सकती हैं, हमें परेशानियां आ सकती हैं और आती भी हैं। अगर हम कोई भी काम खुद नहीं करते हैं, किसी भी काम को मान लो, अगर हम वो खुद काम उस काम को खुद नहीं सीखते हैं तो हंड्रेड परसेंट परेशानी आती आती है। लेकिन जब आप काम खुद सीख लेते हैं और सारा का सारा जो इंचार्ज होता है वो अपने हाथ में आप ले लेते हैं, तो आप अपने आप में फुल कॉन्फिडेंस होते हैं कि हाँ, मैं कौन सा काम कर सकता हूं और मैं कौन सा काम नहीं कर सकता हूं। तो यहाँ पे बिल्कुल ash सर के साथ भी यही है, उन्होंने सारा का सारा काम संभाल लिया है।
पिछले वेबिनार में बहुत सारी चीजें यहाँ पर जो है बताई गई थी एंड सारी बातों को ध्यान में रखा जाए तो बहुत सारी चीजें हमें सामने आई हैं। एआई प्रोडक्ट के सभी काम को, जितने भी हमारे एआई प्रोडक्ट हैं उनको वहाँ पर जो है टेस्ट किया जा रहा है, बार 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 जो है परीक्षण किया जा रहा है, उसको टेस्ट किया जा रहा है, उसको जिससे कि उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है या नहीं है, बहुत अच्छा काम अच्छी तरीके से काम कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा ओ कनेक्ट जिस तरीके से अभी बना करके तैयार हुआ हुआ है और उसको और बेहतर तरीके से हमारे सामने आना है, और जो बेहतर तरीके से सामने आएगा तो उससे पहले उसकी टेस्टिंग तो होगी होगी। अब यहाँ पर बहुत सारे पैकेजेस भी हमारे आने वाले हैं, तो जो ओ कनेक्ट हमने अभी छोड़ा है, अभी दो तीन महीने पहले हमने छोड़ा है, उससे कहीं ज्यादा बेहतर की हम उम्मीद रख सकते हैं। लॉगिन क्रेडेंशियल, हमारा जो वेबसाइट है, ओईएस की जो वेबसाइट है, तो लॉगिन क्रेडेंशियल जो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि लॉगिन होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जॉब प्रोफाइल एंड उसके अलावा वेरिफिकेशन, ये सारी की सारी चीजें वहाँ पर टेस्ट की जा रही हैं कि हमारा जो लॉगिन, हमारा जो अकाउंट है वो सही तरीके से लॉगिन हो रहा है नहीं हो रहा है, हमारी प्रोफाइल सही तरीके से है वहाँ नहीं है, यानी कि हमारा जो डेटा है वो सही सलामत है या नहीं है, ये सारी चीजें वहाँ पर टेस्ट की जा रही हैं। एंड ओईएस के चालू होने के बाद हम यहाँ पर एक नेक्स्ट स्टेप यानी कि नेक्स्ट फेज भी हमें देखने को मिल सकता है। जो भी होगा वो एसर के हाथ में है और एसर कोशिश कर रहे हैं कि जब तक हमारा ओईएस ये लॉगिन हो जाए तब तक हम जो है उसके साथ साथ दूसरा जो फेज हमारा आने वाला है उस फेज को भी हम एक साथ दे दें। तो हम मानते हैं कि ओईएस बहुत ही जल्द यहाँ पर अवेलेबल हो जाना चाहिए। जी हाँ, जितना जल्दी हो सके। वैसे तो ऐसा ने बताया था कि ये सितंबर के लास्ट तक जो है हमारे सामने आ जाएगा, लेकिन सितंबर आज लास्ट हो चुका है। लेकिन अब हमें पूरी उम्मीद है कि ये अक्टूबर के स्टार्टिंग में या अक्टूबर के मिडल में जो है हम सब लोगों को मिल जाना चाहिए। और इसके अलावा हमारा जो ओ कनेक्ट है वो भी हमें उसमें मिल जाना चाहिए। एआई टीम जो है वह लगातार हर एक चीज की वहाँ पर टेस्ट कर रही है, जाँच कर रही है, जिससे कि कोई भी दिक्कत हम लोगों को ना आए, क्योंकि चेक करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अभी दूसरे सर्वर से हमारा डेटा अपने सर्वर पे आया है, तो हर चीज को चेक करना ये बहुत ज्यादा जरूरी है। टीम यह भी यहाँ पे जो है एक श्योर होना चाहती है कि दूसरे चरण के लिए जिन चीजों को लगाने की जरूरत है वे ठीक तरीके से आ, काम कर पा रही हैं या नहीं कर पा रही हैं, और ठीक तरीके से रिजल्ट दे पा रही हैं या नहीं दे पा रही हैं। इन सारी चीजों के बारे में भी आ, जो टेक्निकल टीम है वो लगातार यहाँ पे काम कर रही है और जरूरी भी है। अगर ये चेक नहीं होगा, अगर हमारा फॉर एग्जाम्पल अगर कल कल को हमें एक अपना ओईएस मिल जाता है, हम उसको लॉगिन करते हैं, और लॉगिन करने के बाद में हम चाहते हैं कि हमारा जो ओ कनेक्ट है, हम उस पर अपना ओ कनेक्ट की लिंक को क्रिएट करें, जनरेट करें। अगर वो लिंक क्रिएट नहीं हो पा रही है तो फिर हमारे सामने दिक्कत है, यानी कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। पहले क्रिएट हो रही थी लेकिन अब क्रिएट नहीं हो पा रही है, तो कोई ना कोई प्रॉब्लम है। या फिर हमारा लॉगिन ही नहीं हो पा रहा है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। सारा का सारा रीसेट करने के बावजूद भी अगर हमारा OES login नहीं हो पा रहा है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। तो इन सारी चीजों को जो टेक्निकल टीम है वो एक बहुत ही डीपली यहाँ पे चेक कर रही है। तो यहाँ पे चेक करना बहुत ज्यादा जरूरी है न। और हमारे सीईओ सर जो है वो पर्सनली लिंक के माध्यम से पूरे प्लेटफॉर्म को बिल्कुल अपनी निगरानी में रखे हुए हैं, पूरी तरीके से चेक कर रहे हैं कि यहाँ पे हर एक प्लेटफॉर्म जो भी यहाँ पे काम चल रहा है वह काम ठीक तरीके से चल रहा है या नहीं चल रहा है, वो सारी की सारी चीजें यहाँ पे लगातार वो कर भी रहे हैं। हमें किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपने सीईओ के अनाउंसमेंट का, जी हाँ, हमें अपने सीईओ के अनाउंसमेंट का जो है वेट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जिस तरीके से अभी सीईओ सर ने अपने लास्ट वेबिनार के अंदर वेडनेसडे को जो वेबिनार हुआ था उसमें बहुत सारी चीजें उन्होंने अपने वेबिनार में कह दी, लेकिन अब जो अनाउंसमेंट होने वाले हैं उसमें हम सब लोगों को हो सकता है कि रिजल्ट दिखाई दें, हो सकता है कि हमें उसके अंदर कुछ बेहतरीन चीजें जो है दिखाई दें। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर यही है कि अनाउंसमेंट का हमें वेट करना है और अनाउंसमेंट जो भी होगी वो आपको पता है कि सबसे पहले तो हम वेट करते हैं 360 के वेबिनार का, क्योंकि एस सर उसी वेबिनार में सबसे पहले आते हैं। इसके अलावा कहाँ आते हैं? इसके अलावा आते हैं हमारे ओटेक प्रोस का वेबिनार हो गया एंड इसके अलावा और भी वेबिनार हो गए, उसमें भी जो है कभी-कभी आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारा जो 360 का वेबिनार है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो अपना कॉर्पोरेट वेबिनार भी अरेंज कर लेते हैं। तो हमें नेक्स्ट अनाउंसमेंट का वेट करना है। इसलिए हम यहाँ पर कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में हमारे जो सपने हैं, हमारे जो ड्रीम्स हैं, वो 100% यहाँ पर हकीकत में बदलने वाले हैं। 100% यहाँ पर आपके सपने सच होने वाले हैं, क्योंकि ONPASSIVE यहाँ पर आपकी जरूरतों को ही नहीं बल्कि आपके सपनों को सच करने के लिए यहाँ पर आया है। और 100% यहाँ पे अमीर, गरीब, गोरा, काला, छोटा, मोटा, कैसा भी कोई भी व्यक्ति हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई आपकी यहाँ पे डिग्री नहीं मांगी गई है, कोई आपकी पहचान नहीं मांगी गई है, यहाँ पे कोई आपका क्वालिफिकेशन, कोई इंटरव्यू आपका नहीं लिया गया है। सिर्फ और सिर्फ आपको एक मौका मिला था और उस मौके का हम लोगों ने फायदा उठाया है। तो यहाँ पे हमने फाउंडिंग मेंबरशिप में आकर के एक बहुत बड़ा अच्छा काम किया है और इसके अलावा जो हमारे सपने हैं वो बहुत ही जल्दी यहाँ पर हकीकत में बदलने वाले हैं। इसके लिए अब ज्यादा समय नहीं लगेगा। जिस तरीके से एस सर ने अब पूरा का पूरा कमान अपने हाथ में ले लिया है, मुझे पूरा विश्वास है कि अब उतना ज्यादा समय नहीं लगेगा। यह मूल रूप से एक कॉन्सेप्ट की शुरुआत मान के चलो। जो कॉन्सेप्ट एस मुफारे सर ने सोचा था उस कॉन्सेप्ट की शुरुआत है और जिस तरीके से यहाँ पर दिन, महीने, साल ये गुजरते चले जाएँगे, हमारे जो ह्यूमैनिटी को अपलिफ्ट करने का जो एक कॉन्सेप्ट है वो दिन ब दिन जो है आगे बढ़ता चला जाएगा। और 100% मुझे पूरा यकीन है कि एक एस मुफारे सर की वजह से यहाँ पे हजारों एस मुफारे सर जो है जन्म ले चुके हैं। और जिस तरीके से एस मुफारे सर ने ह्यूमैनिटी को अपलिफ्ट करने का एक बीड़ा उठाया है, उसी तरीके से यहाँ पर भी हमारे इस ONPASSIVE फैमिली के अंदर भी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ह्यूमैनिटी को अपलिफ्ट करने के लिए आगे हमेशा आगे रहेंगे। और यही एस मुफारे सर का एक सबसे बड़ा सपना भी है। और इसी के साथ साथ हमारा सपना भी बहुत ही जल्दी यहाँ पर हकीकत में बदलने वाला है, चाहे आपका सपना कोई भी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई इंफॉर्मेशन के साथ। अगर आपने हमारा नया चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जिसका नाम है Money Management and Health Management, तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दी हुई है, आप उसे जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि वहाँ पर हेल्थ के रिगार्डिंग और वेल्थ के रिगार्डिंग बहुत सारी चीजें मैं वहाँ पर आपको डिस्कस करता रहता हूँ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।